हेलो फ्रेंड्स, आज मेरे पास एक स्प्लेंडर प्लस बाइक आई है जिसकी मुझे लेफ़्ट साइड की chassis repair करनी है। मैं आपको चेसिस दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, आप इसकी चेसिस देख सकते हैं कितनी ज़्यादा यहाँ से सड़ चुकी है और कस्टमर ने यहाँ पे एक दो बार वेल्डिंग भी करवाया है। आप देख सकते हैं यहाँ से इसकी चेसिस कितनी ज़्यादा टूट चुकी है, इसकी सड़ चुकी है। और फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं मैंने जहाँ पे उंगली रखी है वहाँ से इसका न्यू पाइप डलेगा, गैल्वेनाइज पाइप, हेवी पाइप, और इसका साइड स्टैंड का ब्रैकेट भी नया डलेगा और इसका फुटरेस्ट भी नया डलने वाला है। और फ्रेंड्स, इसमें हम साइड स्टैंड का ब्रैकेट भी नया डालने वाले हैं, नया वेल्डिंग करने वाले हैं और उसमें मी बेस्टो का लेफ़्ट साइड का फुटरेस्ट भी नया डलने वाला है। इसकी क्वालिटी अगर आप जेन्युइन फुटरेस्ट लेंगे उससे भी कई ज़्यादा अच्छी है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसलिए हम इसमें हैवी फुटरेस्ट डालने वाले हैं जो कि कभी ख़राब नहीं होगा, टूटेगा भी नहीं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इसकी फ्यूल टैंक निकाल देनी है, क्योंकि फ्यूल टैंक लगा के आपको कभी भी वेल्डिंग नहीं करना चाहिए, क्योंकि फ्यूल टैंक लगा के आप वेल्डिंग करेंगे तो इसमें कभी भी आग लग सकती है और आपकी जान भी जा सकती है। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं हमने सड़ा हुआ पाइप निकाल दिया है, काट दिया है। आप देख सकते हैं ये कितनी ज़्यादा सड़ चुका है और पूरा ख़राब हो चुका है। अब हम यहाँ पे नया पाइप डालने वाले हैं और वेल्डिंग करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने नया पाइप इसका बना लिया है। आप इसकी फिनिशिंग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हमने बहुत ही अच्छी ली है। अब हम यहाँ पे बाइक में लगा के इसको वेल्डिंग कर देंगे। मैं आपको दिखाता हूँ, उस तरह से हम इस बाइक में पाइप को वेल्डिंग कर देंगे और पाइप को लगा देंगे। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने पाइप को वेल्डिंग कर दिया है और इसके साइड स्टैंड के ब्रैकेट को भी वेल्डिंग कर दिया है और फुटरेस्ट के ब्रैकेट को भी वेल्डिंग कर दिया है। आप वीडियो में देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं हमने इस बाइक में वेल्डिंग का काम इस तरह से किया है कि किसी को मालूम भी नहीं होगा कि इस बाइक की चेसिस सड़ चुकी थी और उसमें नया पाइप डला है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमने उसके बाद इस बाइक में कलर भी कर दिया है, स्प्रे कलर से इसमें कलर भी लगा दिया है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं फिनिशिंग एकदम बहुत ही अच्छी आई है, किसी को भी मालूम नहीं होगा कि इस बाइक में चेसिस का काम हुआ है।